हाँ तो भैया स्वागत है सभी का अपनी पाठशाला में। पिछली क्लास में हम लोगों ने डिसीज़ वाले चैप्टर की बात करी थी, ठीक है, और अलग-अलग बीमारियों पे अपन ने चर्चा करी। अब बीमारी वाले चैप्टर के बाद में आप लोगों को जो परेशानी थी वो है Animal Breeding में। Animal Breeding पशु प्रजनन एक टेक्निकल पार्ट है। breeding methods जो हैं इनके बारे में समझना ज़रूरी है और यहाँ से क्वेश्चन आते हैं हर साल और ये फिक्स है कि कौन से क्वेश्चन आएंगे, लेकिन हर साल पूछने का तरीका थोड़ा बदल जाता है और उस डिफरेंट वे के साथ में अपना आंसर देने के लिए समझना ज़रूरी है। चीज़ों को रटना आसान होता है पर रटने के बाद आंसर सही सही बैठ जाए ये ज़रूरी नहीं है, अब समझना ज़रूरी है उसके लिए, ठीक है। तो इस चीज़ को समझते हुए चलना। अगर एक बार कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए कि किस मेथड में क्या चल रहा है और वो कैसे काम करती है, तो आपका आंसर कभी भी गलत नहीं होगा, चाहे कितना भी घुमा फिरा के आपको क्वेश्चन पूछ ले, है ना। अब हर एक मेथड को जब मैं डिटेल में डिस्क्राइब करूंगा तब मैं बताऊंगा क्या क्वेश्चन आए हैं और कहाँ गलतियां हुई है। अभी हम लोग केवल बात करेंगे कि हर एक मेथड जो है वो किस रूल्स के अकॉर्डिंग चल रही है, उसमें क्या लॉजिक छुपा हुआ है, है ना, कि वो किस आधार पे काम कर रही है। तो ये अपन चर्चा करते हैं। पर इससे पहले कि मैं शुरू करूं, पहले मैं डेफिनेशन बता देता हूं। और ये जो चैप्टर है या कहें कि एनिमल हस्बेंड्री वाला पार्ट है, है ना, ये भैया सभी के काम का है। जो लोग पढ़ रहे हैं उनके काम का भी है, जो खेतीबाड़ी से जुड़े हैं उनको भी काम का है। अभी फ़िलहाल में रिसेंट में जो है अपने उत्तर प्रदेश, गाज़ियाबाद, दरभंगा वाले इलाके से जो है कुछ लोगों के फ़ोन आए, डेयरी फार्मिंग शुरू कर रहे हैं वो लोग, तो आइडिया लेने के लिए अच्छा लगता है जब लोगों को चीज़ें काम में आती है। तो, तो अगर आपको भी लग रहा है कि भाई अपन एग्रीकल्चर स्टूडेंट नहीं है, लेकिन यदि एग्रीकल्चर रिलेटेड या एनिमल हस्बेंड्री से रिलेटेड, पोल्ट्री से रिलेटेड, डेयरी फार्मिंग से रिलेटेड कोई काम करना चाहते हैं तो आपके काम की चीज़ें यहाँ मिल जाएंगी, है ना। और कोई सजेशन चाहिए तो उसके लिए भी मैं तैयार रहता हूँ, कोई समस्या नहीं है अगर आप बात करना चाहें तो। तो शुरुआत करते हैं भाई Animal Breeding. तो सबसे पहले तो प्रजनन, पशु प्रजनन, animal breeding. What is animal breeding, what is पशु प्रजनन, प्रजनन क्या है? तो सिंपल सी बात है, एक तो देसी तरीके से समझो कि बार बार नया जीव पैदा करना, प्रजनन, नया जीव पैदा करना, प्रजनन, ठीक है। लेकिन यहाँ पर Animal Breeding जो है, यहाँ पे थोड़ा सा साइंटिफिक तरीके से इसको अपन समझते हैं, है ना, कि जो प्रकृति में चल रहा है और जो यहाँ पढ़ रहे हैं, इन दोनों में थोड़ा सा एक अंतर है। प्रकृति अपने स्तर पे हर एक जीव में एक समय के बाद बदलाव आता है। हर छोटा बच्चा, हर छोटा जीव एक समय बाद युवा होता है, यंग होता है, जवान होता है। बॉडी में कुछ चेंजेस होते हैं, केमिकल चेंजेस होते हैं, हार्मोनल चेंजेस होते हैं, है ना। और विपरीत लिंग के प्रति आकर्षण बढ़ता है, फिजिकली वो लोग कांटेक्ट में आते हैं, नया जीव पैदा होता है, प्रकृति से सब लोग बंधे हुए हैं, है ना। ये तो स्वाभाविक रूप से चल रहा है। और प्रकृति अपने स्तर पे चयन भी करती है, सिलेक्शन भी करती है, बदलाव भी करती है, जो कि बहुत ही धीमी प्रक्रिया है। लाखों साल में जाकर के वो अंतर दिखाई देता है, नया बदलाव दिखाई देता है। लेकिन एक होता है मनुष्य के द्वारा अपने लेवल पे करवाना, ह्यूमन बींग्स के द्वारा अपने स्तर पे जो है चयन करवाना, सिलेक्शन करवाना। अब ये क्या चीज़ है, तो इसको थोड़ा सा ऐसे समझो आप एक सिंपल एग्जांपल से कि अपने गांव में एक आवारा जो है नंदी घूमता रहता है, आवारा सांड घूमता रहता है। अपन ने देखा सांड देवता गली में घूमता रहता है, रोटियां वोटियां गुड़ वुड़ खिलाते रहते हैं उसको। तो गांव में जो कई सारे ऐसे लोग रहते हैं कि भाई अज्ञानतावश अबोध है, अभी उन्हें उस चीज़ का महत्व नहीं पता है, तो वो लोग क्या करते हैं कि जैसे गाय में टाइम आ रहा है कि उसको जो है कॉन्सेप्शन करवाया जाए, गर्भधारण करवाया जाए, तो उस टाइम पे जो आवारा पशु आसपास रहेगा या गांव में जो सांड घूम रहा है उसी के पास ले जाएंगे, वही प्राकृतिक रूप से सहवास मैथुन पॉपुलेशन होगा, कॉन्सेप्शन होगा, गर्भधारण होगा और बच्चे का जन्म होगा। लेकिन वो जो बच्चा आया है उसके अंदर आधे गुण किसके आए हैं, उसके पिता के, और पिता कौन है, वही आवारा पशु। आवारा पशु है, उसमें कोई अच्छे गुण नहीं थे, वो कोई विशिष्ट जो है नस्ल का नहीं है, तो उसके गुण खराब आएंगे, नस्ल धीरे धीरे खराब होती जाएगी। फिर लोग कहते हैं अरे यार ये जो गाय है इसकी माँ तो जो है बीस लीटर दूध देती थी और ये तो पाँच लीटर देती है। पाँच देती क्योंकि आपकी गलती है, आपने चुनाव सही नहीं किया। इसके लिए अकेली गाय जिम्मेवार नहीं है, गाय के साथ वो नर पशु भी जिम्मेवार है जिसके आधे गुण आए हैं इस संतान में, है ना। चाहे भले ही वो मादा संतान है पर गुण तो उसमें भी है, बिना नर के थोड़ी ना वो संतान आ सकती थी। अब ये ध्यान रखने वाली बात थी। इसके विपरीत एक दूसरा तरीका होता है कि पशु में जो है समय आया है ईस्ट्रस का, या कहें कि मदकाल का, बोलचाल में माल, मालवा निमाड़ मध्य प्रदेश में जो है अलग अलग एरिया में अलग अलग कहते हैं, गर्मी भी कहते हैं, गर्मी का समय आया, पाली आना कहते हैं। तो उस समय यदि आप एनिमल को लेकर के डेयरी फार्म पे जाएंगे, डेयरी फार्म जहाँ एक डॉक्टर है, ट्रेंड पर्सन है, वो डॉक्टर जो है आर्टिफिशियली इंजेक्शन के थ्रू जो सीमन है, वीर्य है अच्छे नर पशु का, है ना, अच्छी नस्ल का, उस सीमन को इंजेक्ट करवाएगा एनिमल में, तो आने वाली जो ब्रीड होगी, आने वाली जो नस्ल होगी वो पुरानी से बेहतर आएगी, देसी नस्ल से बेहतर आएगी, क्योंकि उसमें एक अच्छी नस्ल के नर का सीमन पहुंचाया गया है। तो आधे गुण उसके, आधे मादा के, और दोनों के अच्छे गुण मिलके संतान को इम्प्रूव करेंगे, प्रोडक्शन को बढ़ाएंगे। आई बात समझ में? तो इस तरह से एक मेथड हो गई है प्राकृतिक, एक हो गई कृत्रिम। प्राकृतिक विधि सस्ती है, कोई पैसा नहीं लग रहा है, आवारा सांड कोई पैसे नहीं लेता। कृत्रिम मेथड में आप डॉक्टर के पास ले जाएंगे, उसकी फीस लगेगी, केयर करनी पड़ेगी, है ना, तो महंगी विधि है। आधुनिक विधि है कृत्रिम प्रजनन, या इसी को कह सकते हैं आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन, कृत्रिम गर्भाधान, है ना, ये महंगी विधि है।
प्राकृतिक सस्ती विधि है। लेकिन गर्भधारण के जो चांस होते हैं, है ना, प्रेगनेंसी के जो चांस होते हैं, कंसीव होने के जो चांस होते हैं, वो प्राकृतिक की तुलना में आर्टिफिशियल में, कृत्रिम गर्भाधान में ज़्यादा होते हैं, पैंसठ परसेंट होते हैं। प्राकृतिक में 50 से 60 परसेंट, ये पूछा गया है, डेटा पूछा गया है, प्राकृतिक विधि में गर्भधारण का परसेंट, कृत्रिम में गर्भधारण का परसेंट, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो कृत्रिम और प्राकृतिक में ये अंतर है। तो कृत्रिम में मेन चीज़ क्या चल रही है, मेनली चल रहा है सिलेक्शन, है ना, कि आप एक पशु के लिए नर का चुनाव कर रहे हो, या कहें कि नर मादा का ही चुनाव चल रहा है, सिलेक्शन चल रहा है, है ना। तो अच्छे नर मादा का चुनाव करना, सिलेक्ट करना, है ना, तो सिलेक्शन पहली चीज़ है कि ब्रीडिंग में क्या चलता है, सिलेक्शन चलता है। सिलेक्शन में कई सारे मेथड है, रेंडम, टेंडम, है ना, अनुक्रमिक चयन, या फिर इसी को ही अपन कह सकते हैं यादृच्छिक चयन, या और भी कई सारे मेथड है। अब उनके डिटेल में नहीं जाता हूँ क्योंकि एक डेढ़ घंटे का लेक्चर उन्हीं का बन जाएगा और वो अपने सिलेबस में भी नहीं है, है ना। आप डिटेल में पढ़ना चाहते हो इलेवन ट्वेल्थ की बुक उठाओ, वहाँ मिल जाएगा। सिलेक्शन जो है इसमें बेस्ट मेथड है सिलेक्शन की टेंडम सिलेक्शन या अनुक्रमिक चयन। अनुक्रमिक का मतलब समझो कि क्रम से एक एक चीज़, है ना, एक साथ सारी चीज़ लेके नहीं चल रहे हैं, केवल एक चीज़ लेके नहीं चल रहे हैं, एक के बाद एक जो है गुण को लेके इम्प्रूव किया जाता है। जैसे गेहूं है, पहली प्राथमिकता हरित क्रांति के टाइम अपनी थी उत्पादन बढ़ाएं, तो केवल उस एक कैरेक्टर को ध्यान में रख के ब्रीडिंग पे ध्यान दिया गया और गेहूं का प्रोडक्शन बढ़ाया। प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए कौन-कौन से कैरेक्टर बोले, पौधे की हाइट हो कम, ताकि जो पौधा हवा चलने पे गिरता था, लोजिंग होती थी, वो ना हो पाए, तो ड्वार्फ जीन लेके आए। दूसरा बोले जो बाली है, स्पाइक है, उसका जो साइज़ है वो बढ़ जाए, क्योंकि अगर बाली बढ़ जाएगी तो total number of grains per spike will increase. तो सेकंड जो था अनुक्रमिक में अगला क्रम क्या था, बाली का साइज़ बढ़ाया जाए। फिर जब प्रोडक्शन पर्याप्त हो गया तो बोले अब क्वालिटी बढ़ाओ। फिर आदमी का जब पेट भर भरने लगता है, सुविधाएं आ जाती है, तो फिर वो गुणवत्ता की बात करता है। तो फिर बोले दाने की चमक बढ़े, बोले ग्लूटीन ज़्यादा हो उसके अंदर, लोच रोटी में ज़्यादा हो, वाइट दिखाई दे, है ना। तो एक क्रम से एक के बाद एक कैरेक्टर इम्प्रूव किए गए। तो जब ऐसा किया जाता है तो उस चयन की मेथड को सिंपली अनुक्रमिक चयन या टेंडम सिलेक्शन कहते हैं। अपने काम का जो आया हुआ question B H U, I C R, P A T, state वाली सारी, उनमें ये क्वेश्चन पूछा गया कि which of the following is best method of selection, random selection, tandem selection, है ना। तो वहाँ पे क्या आएगा भैया, टेंडम सिलेक्शन, अनुक्रमिक चयन, ये ध्यान रखना। और सभी सिलेक्शन methods का टोटल इंप्रूवमेंट में कितना कंट्रीब्यूशन है, तो 35 टू 50 परसेंट। ये क्वेश्चन भी BHU में 2 से 3 बार रिपीट हुआ है, PAT में भी आया है। 35 से 50 परसेंट योगदान है चयन की विधियों का, ठीक। ये दो तीन बातें। अब इस पशु प्रजनन का उद्देश्य क्या है, तो ये जो कथा पूरी चल रही थी अभी तक, इससे आपको समझ में आ गया होगा कि उद्देश्य है भैया इनका उत्पादन बढ़ाना।
उत्पादन बढ़ाना, इसीलिए तो अपने यहाँ क्रॉस करवाते हैं। इसका बेस्ट एग्जाम्पल ये लिखा सामने, ब्राउन स्विस और साहिवाल से बन रही करण स्विस। क्या चेंज आए बोले इनमें? आपने बोले चेंज, ये बोले ब्रीडिंग का एग्जाम्पल है, इसमें हमने चयन किया। ब्राउन स्विस विदेशी नस्ल है, विदेशी नस्ल है कहाँ की है? स्विट्जरलैंड की। स्विस जहाँ आए स्विट्जरलैंड, और उसका सीमन लिया गया नर का, और भारतीय मादा साहिवाल में इंजेक्ट किया गया। इन दोनों से आई करण स्विस। अब ब्राउन स्विस का उत्पादन है 4800 से 5200 लीटर, साहिवाल का उत्पादन है 2150 लीटर। अब यहाँ पे करण स्विस जो है, करण स्विस का उत्पादन है 3300 से 3400 लीटर। अब ये बताओ कि साहिवाल से ज़्यादा है लेकिन ब्राउन स्विस से कम है, तो बोले इन दोनों का मिला जुला गुण जब आया तो बोले उत्पादन करण स्विस में बढ़ गया। किससे? साहिवाल से। अब देखा जाए तो साहिवाल से पैदा हुआ है करण स्विस, लेकिन करण स्विस में उत्पादन अपनी माँ की तुलना में ज़्यादा दिखाई दे रहा है, है ना। तो उत्पादन ब्रीडिंग से बढ़ेगा, वसा का परसेंट बढ़ेगा। साहिवाल के दूध में वसा का परसेंट है 4.5 परसेंट, लेकिन यहाँ पे है 4.7 परसेंट करण स्विस में। वसा बढ़ेगी, कुल उत्पादक आयु बढ़ेगी। जैसे अपन कहते हैं जनरली कि एक गाय अपने जीवन में 10 ब्यांत दूध देती है, 10 lactation in their whole life. लेकिन यहाँ पे अगर देखें अपन करण स्विस में तो इसमें उत्पादन जल्दी शुरू हो जाएगा, है ना, 32 महीने में ही शुरू हो जाएगा। साहिवाल में जहाँ 42 मंथ पे स्टार्ट होता था, यहाँ थर्टी, थर्टी टू पे ही शुरू हो जाएगा। तो उत्पादन भी जल्दी शुरू हो गया, मतलब पूरे लाइफ में ज़्यादा प्रोडक्शन करेगी। रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाना, बीमारी से लड़ सके। जैसे भारतीय पशु जो पिछली बार अपन ने पढ़ा था, खुरपका मुंहपका उनको नहीं होता, बीमारी से लड़ने की अद्भुत क्षमता होती है। तो विदेशी में भी ये गुण पैदा कर सके, या विदेशी में कोई अच्छा गुण हो तो भारतीय में पैदा कर सके। रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाना, है ना, या मृत्यु दर को कम करना, या हर वो कैरेक्टर जो आप चाहते हो, मुर्गी होगी तो मांस बढ़ाना, अंडे बढ़ाना, है ना, भेड़ हो तो ऊन बढ़ाना, बकरी हो तो मांस बढ़ाना, ठीक है। तो हर वो कैरेक्टर जो हम चाहते हैं वो किससे ला सकते हैं? पशु प्रजनन से। ओवरऑल यदि कोई एक आंसर देना हो जो कि पूछा गया है एग्जाम में, काम की बात, फिर से जो आप कंफ्यूजन होते हैं, सारे कैरेक्टर मिल रहे हैं और आपको एक आंसर देना है कि प्रजनन का उद्देश्य क्या है। तो प्रजनन का उद्देश्य जल्दी पशु का जवान होना, अर्ली मैच्योरिटी ऑफ एनिमल, है ना, या अर्ली प्यूबर्टी। अब जल्दी जवान होना या जल्दी युवा होने से क्या संबंध है? तो बोले जल्दी जवान होगा तो जल्दी प्रजनन करेगा, जल्दी प्रजनन करेगा तो दूध जल्दी पैदा होगा। बाकी कैरेक्टर भी जो हैं वो सब इसी से संबंधित है कि जितना जल्दी वो बड़ा हो जाए। एक छोटा बच्चा है, है ना, अगर वो देरी से बड़ा होगा तो सिंपल सी बात है वो देरी से तैयार होगा काम करने के लिए। लेकिन यदि एक जल्दी बड़ा हो रहा है तो बोले जल्दी वो योगदान दे पाएगा अपने जीवन में जो भी काम करने के लिए पैदा हुआ उस काम के लिए। तो इसीलिए एक ही पॉइंट याद रखना, अर्ली मैच्योरिटी, है ना, तो वो हो जाएगा इसका आंसर। अब शुरू करते हैं भैया अपन कहानी कि चल क्या रहा है इस चैप्टर में। तो इस चैप्टर में सारी बातें इर्द गिर्द घूमती है, ये जो बोर्ड पे लिखी है इन methods के आसपास। तो इन मेथड में सबसे पहले तो याद रखिए कि ब्रीडिंग में जो है दो मेथड में इसको बांट दिया, इन ब्रीडिंग आउट ब्रीडिंग, अंतः प्रजनन बहि प्रजनन। अंतः प्रजनन में कंडीशन याद रखना कि अंतः में या इन ब्रीडिंग में एक समान नस्ल होती है, मतलब साहिवाल का नर तो साहिवाल की मादा, जर्सी का नर तो जर्सी की मादा। और दूसरी कंडीशन है कि ये प्रजनन चलता है छः पीढ़ी के अंदर अंदर, मतलब छः पीढ़ी में जितने भी रिलेटिव आते हैं, है ना, मामा, बुआ, ताया, ताई, भाई, बहन, माता, पिता, इन सब रिलेशन में पशु में प्रजनन चलता है, अंतः प्रजनन। लेकिन छः पीढ़ी के बाद में यदि प्रजनन चल रहा है तो वो क्या है, बहि प्रजनन। बहि प्रजनन में और भी कंडीशन हो सकती है, जैसे यहाँ आपने कहा एक समान नस्ल, यहाँ एक समान नस्ल कंडीशन है एक समान नस्ल, लेकिन छः पीढ़ी के बाद एक समान की जगह आप यहाँ भिन्न भिन्न नस्ल भी ले सकते हैं, भिन्न भिन्न के साथ भिन्न भिन्न जाति भी ले सकते हैं। नस्ल तो क्या, आप जाति भी बदल सकते हो। अब जाति और नस्ल में क्या अंतर है मैं आगे पढ़ाऊंगा। तो यहाँ हर वो चीज़ जो आप सोच सकते हो अप्लाई है, यहाँ फिक्स है, समान नस्ल छः पीढ़ी के अंदर। अब एक समान नस्ल में जो छः पीढ़ियाँ हैं, इन छः पीढ़ियों में भी दो तरह के रिलेशन, जैसे आप अपने घर में देखते होंगे, एक तो संबंध है बिल्कुल घनिष्ठ वाला, रक्त का संबंध है ना, क्लोजली रिलेटिव, निकटतम संबंधी, माता पिता के साथ बच्चे का संबंध, भाई बहन का संबंध, ये है दुनिया के सर-, सबसे करीब वाले रिलेशन। इनको छोड़ के जो छः पीढ़ी में बचे फिर चाचा चाची, ताया ताई, दादा दादी, परदादा परदादी, बुआ मामा, चचेरे, उनके भाई बहन, ये सब छः पीढ़ी के अंदर आ जाते हैं। तो यहाँ पे कहा कि जो क्लोजली रिलेटिव है उनमें प्रजनन क्लोज ब्रीडिंग, या कहें कि रक्त संबंधों में प्रजनन है संप्रजनन, पिता पुत्री, पुत्र माता, है ना, और सगे भाई बहन, इनमें रिलेशन है रक्त का, खून का। सगे भाई बहन के माता पिता सेम है, तो जो माता पिता में कैरेक्टर है वो बच्चों में, इसलिए इनमें ब्लड रिलेशन है। तो ब्लड रिलेटिव ये तीनों ही हैं, इनमें प्रजनन कहलाएगा संप्रजनन या क्लोज ब्रीडिंग। इनको छोड़ के जो छह पीढ़ी के अंदर अंदर वाले हैं बच गए, उनमें प्रजनन है अंतर्वंश प्रजनन या लाइन ब्रीडिंग, जैसे दादा और पोती। अब दादा से क्या डायरेक्ट पोती आ जाएगी? तो नहीं, पहले पिता आएंगे फिर पोती आएगी उनसे। तो बोले एक वंश का बीच में अंतर है, इसलिए इसको नाम दिया अंतर वंश प्रजनन, लाइन ब्रीडिंग। तो यहाँ पे दादा पोती, पोता दादा, है ना, पोता दादी, उल्टा भी हो सकता है ना, दादा पोती तो पोता दादी, पर दादा पर पोती, पर पर दादा पर पर पोती, पर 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 दादा पर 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 पोती, पर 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 छह पीढ़ी तक आप ले जा सकते हो पर। आई बात समझ में? तो under six generation but out but out of close breeding या एक्सेप्ट क्लोज ब्रीडिंग क्या है? लाइन ब्रीडिंग या अंतर्वंश प्रजनन की रक्त संबंधों को या फिर कहें कि समप्रजनन वाले इन तीनों को छोड़ के जो बच गए हैं वो क्या है? अंतर्वंश प्रजनन। चचेरे भाई बहन, चचेरे ममेरे ककेरे फुफेरे, there are so many types of brother and sisters. तो इन सब में भी जो प्रजनन चल सकता है वो क्या है? अंतर्वंश प्रजनन। अब ज़्यादा सोचना नहीं। कई लोग क्या सोचते हैं कि भाई बहन के बीच में बोले तो ये मनुष्य थोड़ी है, ये है जानवर है, इनका उपयोग करते हम अपने फ़ायदे के लिए। इंसान लालची है, वो अपने फ़ायदे में उपयोग करता है जानवर का। और देखा जाए तो ये मेथड जो है आर्थिक रूप से अच्छी नहीं है, ये एक्सपेरिमेंट के लिए करवाई जाती है, प्रायोगिक रूप से उपयोग की जाती है, है ना। It is not good for economic purpose, it is used for experimental purpose. ये आगे आएगा जब मैं डिटेल में बताऊंगा इसके लाभ हानि तब। अगला है भैया बही प्रजनन। बही प्रजनन में पहली कंडीशन है समान नस्ल। तो जब आप नस्ल समान लेते हैं, मतलब कि साहिवाल का नर तो साहिवाल की मादा, तो जब साहिवाल का आपने नर लिया और साहिवाल की ही आपने मादा ली, तो इस मेथड से आने वाली नस्ल भी साहिवाल ही होगी, कुछ नया तो मिलेगा नहीं। तो फिर इस विधि का मतलब क्या है? और जब ऐसा यहाँ पे भी चल रहा है एक समान नस्ल, तो एक समान तो यहाँ भी थे, ये आपने लिखा है कि एक समान नस्ल, लेकिन यहाँ पे था छः पीढ़ी के अंदर और यहाँ है छः पीढ़ी के बाद। इस चीज़ से क्या अंतर आ जाएगा फिर यहाँ पे? तो बोले यहाँ अंतर ऐसा है कि इस विधि का जो पर्पज़ है, उद्देश्य है, वो है अनुत्पादक को बदल देना। किसमें? उत्पादक में। मतलब आपके यहाँ दस लीटर गाय दूध दे रही हो तो उसको पंद्रह लीटर में बदल देना, पाँच लीटर दे रही हो तो दस लीटर में ले आना उसको। बोले ऐसा कैसे हो सकता है, कैसे पॉसिबल है? तो ऐसा समझो कि एक साहिवाल आप खरीद के लेके आए, ठीक। अब इस साहिवाल को तो आप ले आए, मादा को तो, पर नर नहीं लाए। गांव में जो घटना होती है मैं वो बता रहा हूँ, ध्यान से सुनना। अब इस साहिवाल की जो संतानें हैं वो संतानें आई गांव के आवारा पशु से, है ना। अब आवारा पशु गांव का नर, और उससे क्रॉस करने पे आ गई ढेर सारे दूसरे मादा पशु, जिनको आप कहोगे साहिवाल की बच्ची है तो वो भी साहिवाल, तो ये इकट्ठे हो गए आपके पास। अब इसमें था दस लीटर दूध, अब इनमें देखने को मिल रहा है पाँच पाँच लीटर दूध। आप कहोगे कि यार है तो साहिवाल बोले पर इनमें उत्पादन घट गया। अपन कहते हैं ना गाँव में कि है तो जर्सी पर उत्पादन कम है, वास्तव में वो शुद्ध जर्सी नहीं है, वो क्रॉस है जर्सी का।
उत्पादन घट गया। अब आप बदनाम करोगे नस्ल को, पर वास्तव में आपकी गलती, आपने साहिवाल का अच्छा नर नहीं लिया, आपने क्या लिया, गाँव का आवारा नर। अब आपको शुद्ध करना है तो आप क्या करोगे कि इनमें आपस में छह पीढ़ी के संबंधित ना हो। बाहर से आप क्या लेके आए, शुद्ध साहिवाल का नर, और उस शुद्ध साहिवाल के नर का उप-, आपने उपयोग किया इनको सुधारने में। तो जब आप इस साहिवाल के नर को लेके आए जिसमें गुण है, कैसा गुण है, दस लीटर उत्पादन करवाने का, ये भी तो उत्पादन करती थी। क्यों करती थी? क्योंकि इसमें साहिवाल के गुण थे। अब साहिवाल के गुण एग्जैक्ट चाहिए तो इन मादाओं को किससे मिलाना पड़ेगा, अच्छे साहिवाल के नर से। आई कथा समझ में? तो इसके लिए अपन अच्छा नर लेके आए। अब कई लोग सोचेंगे सर कि साहिवाल का नर जो है दूध उत्पादन कैसे बढ़वा देगा, नर का काम थोड़ी दूध देना है। नर का काम नहीं है दूध देना, लेकिन नर के बॉडी में भी गुणसूत्र तो है ना, जीन्स तो है ना, वो वाले जीन्स जो दूध उत्पादन को बढ़वा सके। हाँ, नर में यदि स्तन होते, दुग्ध क्षरण तंत्र होता तो नर में वो गुण प्रकट हो पाता। प्रकट नहीं हो पा रहा है क्योंकि उस जीन्स को काम करने के लिए वो तंत्र नहीं है। इसका मतलब ये तो नहीं है कि वो जीन बेकार हो गए हैं, वो जीन अगली संतान में तो जाएंगे, अगर मादा होगी तो उसमें प्रकट होंगे। नहीं यही बात समझ में। ऐसा समझो कि जैसे कई बार कहते हैं ना कि माँ तो गोरी है पर बच्ची जो है वो काली आ गई, थोड़ी सांवली आ गई। कैसे आ गई? बोले पिताजी ने सांवला कलर का कैरेक्टर दे दिया, बच्ची में आ गया। तो मतलब पिताजी से भी आधे गुण आ रहे हैं, तो पिताजी के अंदर सारे कैरेक्टर है, नर के अंदर सारे कैरेक्टर है। आई बात समझ में? आधे कैरेक्टर वो भी दे रहा है। तो यहाँ से जब साहिवाल का जो नर है इसमें क्षमता है कि इसकी नस्ल दस लीटर दूध दे, तो ये जब अपने आधे कैरेक्टर देगा, इधर से पाँच लीटर वाले ही जीन्स बचे हुए हैं तो इधर से आधे जाएंगे, तो आने वाली संतान में पाँच से तो बढ़ के आएगा, भले ही दस नहीं हो जाएगा पहली बार में, पर पाँच से बढ़ के बीच का साढ़े सात, सात आठ लीटर तो आएगा। तो इस तरह अनुत्पादक बदल जाएगी उत्पादक में। कहानी समझ में आ गई होगी, नहीं समझ में आया तो अगली बार जब मैं वापस से डिटेल पढ़ाऊंगा तब इस पर बात करूंगा, आज ज़्यादा खिचड़ी हो जाएगी नहीं तो, है ना। तो ये ध्यान रखना कि अनुत्पादक को उत्पादक में बदलने की विधि कौन सी है, भिन्न संकरण, क्रॉस ब्रीडिंग। यही क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है, है ना, कि अनरिलेटेड प्योर ब्रीड एनिमल को मिलाया जाता है, सेम एक ही नस्ल के असंबंधित पशुओं को मिलाना किस विधि में, ये प्रश्न आया हुआ है, ठीक है। अब कई लोग कंफ्यूज हुए और अधिकांश 80% लोगों ने गलत किया। असंबंधित शुद्ध समान नस्ल के नरमादा पशुओं को किस विधि में मिलाया जाता है। अब असंबंधित सुनते ही लोगों ने क्या समझा, संकरण, क्योंकि यहाँ भिन्न भिन्न नस्ल है, संबंध नहीं है तो समझे असंबंधित, पर उनने कहा था एक समान नस्ल के।
एक समान नस्ल किसमें है? इधर। तो बोले एक समान यहाँ भी तो है, लेकिन यहाँ एक समान नस्ल के असंबंधित नहीं है, यहाँ तो संबंधित है, निकटता, निकटतम संबंधी है यहाँ तो। तो एक समान नस्ल और साथ में छह पीढ़ी के बाहर मतलब असंबंधित है यहाँ पे। आई कथा समझ में, ढूंढना अपने क्वेश्चन कलेक्शन में, ये प्रश्न आपको मिलेगा 2018 में, है ना। तो ये क्वेश्चन आप देख लोगे यहाँ से ब्रीडिंग वाले चैप्टर से। तो इस तरह से ये आंसर आएगा कि अनुत्पादक को उत्पादक में बदलने की बेस्ट मेथड कौन सी है, which one is best for, best for conversion of unproductive breed into productive breed. Answer होगा भिन्न संकरण, आउटक्रॉसिंग। Then अगला है संकरण। संकरण में अगली कंडीशन, क्रॉस ब्रीडिंग में अगली कंडीशन, भिन्न भिन्न नस्ल, यहाँ एक समान थी, यहाँ भिन्न भिन्न हो गई। मतलब एक नर है ब्राउन स्विस का तो मादा साहिवाल की, आने वाले जो भी भिन्न होगा वही नया आएगा। याद रखना हमेशा दूरियां बढ़ना अच्छा है, बुरा नहीं है। आई बात समझ में? सही दिशा में प्राकृतिक रूप से बढ़े तो। तो यहाँ पे भिन्न भिन्न नस्ल ब्राउन स्विस और साहिवाल लिए। ब्राउन स्विस साहिवाल से नई नस्ल क्या आई? करन स्विस। साहिवाल का उत्पादन भारत में 2150 और इसी की ही बच्ची भारत में उत्पादन करेगी 3300 से 3400 लीटर। तो यही तो कारण है अपने यहाँ गाँवों में देसी गाय जो है वो धीरे धीरे अच्छी देसी गायें खत्म हो गई, सब संकर ही संकर हो गई एक तरफ से, क्रॉस करवाया खूब। वास्तव में दूध वाले पशु के लिए क्रॉस देखा जाए तो क्षणिक रूप से कुछ समय के लिए अच्छा है, लेकिन लंबे समय के लिए बुरा है। कैसे? तो आपने जब क्रॉस करवाया तो करन स्विस आई। अब करन स्विस जो है वो दूध तो देगी, पर करन स्विस की जो संतानें हैं आने वाले समय में वो बेकार हो जाएगी, क्योंकि आप करन स्विस को किससे मिलाओगे बताओ? करन स्विस को ब्राउन स्विस से मिलाओगे तो विदेशी के गुण बढ़ेंगे तो बीमार ज़्यादा होगा, वो मरेगा। और साहिवाल से मिलाओगे तो वो तो साहिवाल की तरफ जा रहा है, उत्पादन घट रहा है धीरे धीरे। नहीं समझे? फिर से सुनना, रिपीट करके आ जाएगा समझ में। फिर भी नहीं आया तो जब संकरण सेपरेट पड़ेंगे ना पूरा, तब मैं डिटेल में बताऊंगा, पूरी कहानी सुनाऊंगा फिर। अभी याद रखो कि भिन्न भिन्न नस्ल से नई नस्ल आती है हमेशा, जैसे भिन्न भिन्न जातियों से नई जाति आती है, है ना। तो यहाँ पे ब्राउन स्विस साहिवाल से करन स्विस आ रही है। और भी एग्जाम्पल है, फिर मैं डिटेल में बाद में बताऊंगा, यहाँ पूरा बोर्ड नहीं तो भर जाएगा, है ना। तो इस विधि से प्रश्न क्या आता है, नई नस्ल पैदा करने की विधि कौन सी है, नई नस्ल बनाने की विधि कौन सी है, संकरण, है ना। दूसरा प्रश्न आता है कि बाजार में बेचकर आर्थिक लाभ कमाने के लिए कौन सी मेथड है, तो संकरण। ऊन उत्पादन, मांस उत्पादन, अंडा उत्पादन, दूध उत्पादन बढ़ाने के लिए या तत्काल उन्नति लाने के लिए, क्विक इंप्रूवमेंट जनरेट करने के लिए बेस्ट मेथड कौन सी है, क्रॉस ब्रीडिंग। आई बात समझ में? इतनी जल्दी पहली पीढ़ी में उत्पादन नहीं बढ़ता। यहाँ आप देख रहे थे, अपन ने कहा बढ़ेगा, पर माता पिता से नहीं बढ़ेगा, है ना। यहाँ उत्पादन बढ़ रहा था, पाँच लीटर का साढ़े सात हो रहा था, यहाँ तो सीधे जो है इक्कीस सौ पचास से चौंतीस सौ हुआ जा रहा है। तो याद रखना क्विक इंप्रूवमेंट, तत्काल उन्नति किस विधि से, संकरण से, है ना।
मार्केटिंग पर्पस से संकरण विधि, लाभ कमाने के लिए संकरण मेथड, है ना, इकोनॉमिक पर्पस से क्रॉस breeding मेथड, संकरण मेथड। तो ओवरऑल देखा जाए तो संकरण से यही प्रश्न आते हैं जो आपको ध्यान रखना है। अब इसमें क्या बारीकियां हैं, प्रश्न कहाँ गलत होते हैं, वो मैं जब डिटेल में समझाऊंगा तब बात होगी, अभी इतना याद रखो। संकरण में फिर अलग अलग मेथड आ जाती है इसकी, बैक क्रॉस या पितृ संकरण, है ना, साथ में आ जाएगा चरम संकरण, द्विसंकरण और त्रिसंकरण, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें यहाँ पे methods में आ जाएंगी संकरण में, तो आपको ये चारों ही यहाँ ध्यान रखना है, ठीक है। अब इनका डिटेल में बाद में पढ़ाऊंगा जब आपको क्रॉस ब्रीडिंग पढ़ाऊंगा। अभी समझो कि प्रसंकरण, हाइब्रिडाइजेशन। अब हाइब्रिडाइजेशन जो है यहाँ कंडीशन है भिन्न भिन्न जातियाँ, मिट गया है, लिख देते हैं फिर से, भिन्न भिन्न जातियाँ, डिफरेंट स्पीसीज। कोई भी नाम दो चीज़ों से बनता है, वंश और जाति, जीनस और स्पीसीज। तो यहाँ पे गधा जो है जिसका नाम है इक्वस एनस, है ना, और जो है घोड़ी है इक्वस केबेलस। तो इक्वस एसिनस और इक्वस केबेलस, तो एसिनस और केबेलस दो अलग अलग जाति है। इक्वस एसिनस एक जाति, एसिनस और केबेलस एक जाति, गधा और घोड़ी, और इनके क्रॉस से आया है इक्वस मूलस। आई बात समझ में? इक्वस मूलस, मूल कहते हैं खच्चर को, म्यूल, एम यू एल ई। तो खच्चर अपने आप में एक नई प्रजाति है, प्राकृतिक रूप से नहीं आती, मैन मेड है, हमने ज़बरदस्ती करवाई। प्रकृति में कोई गधा किसी घोड़ी की ओर आकर्षित नहीं होता, ना कोई घोड़ी किसी गधे को घास डालती है, है ना। हमेशा सिलेक्शन वो अपने से बेहतर का ही करेगी। लेकिन यहाँ हमने जो है गधे को पकड़ा है, घोड़ी को पकड़ा और जो है करवाया क्रॉस इनका। तो इस तरह भिन्न भिन्न जाति मिलाने से क्या पैदा होती है, नई जाति, जिसे भिन्न भिन्न नस्ल से आई थी नई नस्ल। तो यहाँ प्रश्न था नई नस्ल बनाने की विधि संकरण, नई जाति बनाने की विधि प्रसंकरण, है ना। लेकिन प्रसंकरण में और दूरी बढ़ गई, दूरियां डिस्टेंस जितनी बढ़ेगी वेरिएशन उतना आएगा, भिन्नता उतनी आएगी, नया गुण आने की संभावना बढ़ेगी। आप सोचो कि एक ही गांव में विवाह संबंध होते रहे होते रहे होते रहे, क्या नया आएगा? वही घिसे पिटे कैरेक्टर, वही पुराने जीन्स, एक जैसे लोग। लेकिन यदि इंटरकास्ट मैरिज होगी तो और नया कैरेक्टर आएगा। इंटर रिलीजियस होगी कि हिंदू व्यक्ति है तो वो हो सके तो क्रिश्चियन में, मोमेडियन में या फिर जो है पंजाबियों में इधर विवाह संबंध होना चाहिए, या मुस्लिम लड़की है तो हिंदुओं में या दूसरे जो है रिलीजन में। हालांकि अपने यहाँ बहुत ही सीमित सोच के लोग रहते हैं, लेकिन जो विदेशी लोग हैं, जो यूरोपियन कंट्रीज़ के लोग हैं, वो स्पेशल कई सारे दूसरे देशों में ऐसे समूहों में या ऐसे रिलीजियस में या ऐसे लोगों के बीच में केवल संतान प्रजनन के लिए जाते हैं जहाँ पे कोई विशेष जीन्स पाए जाते हैं, है ना। जैसे कि अपने इंडिया में लेह लद्दाख में कहना नहीं चाहिए, लेकिन दाह करके एक गांव है, है ना, जहाँ कहा जाता है कि आर्यन जीन है प्योर वहाँ पे ना। ये अपने सिलेबस से बाहर की चीज़ें हैं, लेकिन अगर तुम सर्च करोगे तो गूगल पे तुमको बहुत मैटर मिलेगा उसके बारे में, ठीक है। तो डिस्टेंस जितना बढ़ेगा नए कैरेक्टर्स आएंगे, और यदि एक ही जाति में निकटतम संबंधियों में लगातार विवाह संबंध होते रहेंगे तो नए कैरेक्टर आना बंद हो जाएंगे या नए कैरेक्टर आने की संभावना बहुत कम हो जाएगी, है ना। तो ये चीज़ यहाँ पे भी लागू होती है कि दूरियां बढ़ने पर नए गुण आ रहे हैं, अच्छे कैरेक्टर आ रहे हैं। तो प्रसंकरण में जब हम खच्चर को देखते हैं तो खच्चर के अंदर घोड़े जितनी बोझा लादने, गधे जितनी बोझा लादने की क्षमता। हाँ तो भैया बात चल रही थी खच्चर के बारे में। तो जो संतान है, म्यूल है, खच्चर है, उसमें बोझा लादने की क्षमता गधे की तरह दिखाई देगी, बहुत ज़्यादा बोझा लादने की क्षमता और लंबी दूरी तक चल सकता है। लेकिन हाइट, हेल्थ, ब्यूटी अगर देखेंगे तो वो घोड़ी की तरह होगी, तेज दौड़ने की क्षमता घोड़ी की तरह होगी। तो खच्चर एक तरह से कॉम्बो हो गया, शक्तिमान हो गया, माता पिता दोनों से अच्छे अच्छे कैरेक्टर आ गए। When animal, when progeny become more vigour, more productive than parents, इसको कहते हैं हाइब्रिड विगर, इसको कहते हैं संकर ओज। तो संकर ओज सबसे ज़्यादा प्रसंकरण में, ये ऑप्शन में नहीं मिले तो संकरण में, क्रॉस ब्रीडिंग में, ये चीज़ ध्यान रखना। ये प्रश्न रिपीट हुआ है। प्रसंकरण में बस एक ही खामी है, एक ही कमी है, वो ये है कि यहाँ संतानें नपुंसक होती है, अनफर्टाइल होती है, स्टेराइल होती है, बांझ होती है जन्मजात, है ना। ये खच्चर, नर मादा खच्चर मिलके नया खच्चर पैदा नहीं कर सकते। अब क्यों नहीं कर सकते? इसका कारण है कि गुणसूत्रों का असामान्य विभाजन, एबनॉर्मल सेपरेशन ऑफ क्रोमोसोम्स, आने वाली संतान विकसित नहीं हो पाती। अब इसका कारण मैं डिटेल में बाद में समझाऊंगा, है ना, बहुत खिचड़ी होने लगती फिर एक साथ बहुत सारा पढ़ लेते हैं तो। तो जब ये आएगा डिटेल में तब वहाँ मैं बताऊंगा। यहाँ अभी एक ही एग्जाम्पल रखो, यहाँ चार पांच एग्जाम्पल से वो भी बताऊंगा आगे, क्यों बनते हैं ये भी बताऊंगा आगे, क्या काम में लिया जा सकता है ये भी बताऊंगा, क्या कमियां होती है उस पर भी अपन डिस्कशन करेंगे बाद में। अब फिलहाल में आप इतना याद रखिए कि हाइब्रिडाइजेशन जो मेथड है उसके ये जो है सारे मेरिट्स हैं, ये जो है इसके फ़ायदे हैं, क्या बेसिक क्वेश्चंस आते हैं और क्या यहाँ पे लॉजिक लग रहा है, ये आपको समझ में आ जाना चाहिए। Then अपन आगे बढ़ते हैं, लास्ट में है ग्रेडिंग अप। ग्रेडिंग अप अपने आप में एक सेपरेट मेथड है, फिर भी अपन इसको साथ में पढ़ लेते हैं ना। ग्रेडिंग अप पार्ट नहीं है आउट क्रॉसिंग, आउट ब्रीडिंग का, लेकिन ग्रेडिंग अप को अपन पढ़ते यहीं पे है। ग्रेडिंग अप नाम से पता चल रहा है, क्रम से उन्नति, ग्रेड में जो है अपग्रेडेशन चल रहा है, या कहें कि ग्रेडिंग हो रही है, उन्नति हो रही है, विकास हो रहा है ग्रेडिंग अप में। तो एक शुद्ध नस्ल लेंगे, बिल्कुल प्योर ब्रीड, और जितने भी इम्प्योर एनिमल्स है उनके साथ बार बार उस सेम ब्रीड को क्रॉस करवाएंगे। एक नर है, ख़राब नस्ल की कई सारी मादाएं हैं और समूह में उन सबका क्रॉस करवाते जाएंगे, प्रजनन करवाते जाएंगे, तो सातवीं पीढ़ी में, सेवन जनरेशन में जाके हमको प्योर एनिमल मिलेगा। कैसे मिलेगा, मेंडल का कौन सा लॉ यहाँ काम करता है, क्या कंडीशंस होती है, क्या डीमेरिट होते हैं, वो अपन डिटेल में बाद में पढ़ेंगे। पर इतना समझ लो कि इस पूरे चैप्टर में सारी कथा जो है ये इन ब्रीडिंग और आउट ब्रीडिंग में चल रही है। इनमें फिर दो मेथड है, आउट में फिर तीन मेथड है, या टोटल कहें तो चार मेथड है, है ना। इन चार में फिर चार कंडीशन है, है ना, और इनमें भी फिर अलग-अलग संकरण में फिर देखें तो चार अलग-अलग मेथड आ जाती है। तो इनका डिटेल अपन अगली क्लास में पढ़ेंगे। तो आपको पढ़ना है पहले इन ब्रीडिंग घर से, अपने नोट से, इन ब्रीडिंग में क्या डाउट्स हैं वो आपको संभाल के रखने हैं, और फिर इसमें भी क्लोज और लाइन ब्रीडिंग में क्या मेरिट क्या डीमेरिट है, तो इस पर अपन अगली क्लास में चर्चा करेंगे। आज काफ़ी लंबी क्लास हो गई है, इतना ही काफ़ी है। इतने ध्यान से सुनने के लिए सभी लोगों को thank you. मिलते हैं अगली क्लास में नए टॉपिक के साथ में। जय हिंद, जय भारत।